हाई गाईज वेलकम बेक तो माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हाव तो क्लीन यूर स्किन इन विंटर आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो स्टार्ट करते हैं लेट्स गेट स्टार्टेड सबसे पहले मैं हेर बेंड लगाऊंगी मैंने फेस को फेश वोस किया हुआ है पहले से अब मैं गुडवाइड का पपाया स्क्रब ले रही हूँ इसमें नो शल्पेट है नो पैरमीन है और यह मैं अपने फेस पे लगाऊंगी और स्क्रब करने से फेस की पूरी डट स्किन निकल जाती है और हमें वीक में दो बार स्क्रब करना चाहिए और स्क्रब को पाँच मिनट के लिए अपने फेस पे जरूर करना चाहिए लूपेट मया स्किन गएज अब मैंने face rose किया है उसके बाद मैं good wives का rose face mask लगा रही हूँ अपने face पे इसको निचे से लेके उपर तक लगाना चाहिए और round round करके यह face mask काफी अच्छा है skin को hydrate भी रखते है इसको मैं 10 मिनट के लिए लगाऊंगी देखो मेरा face mask पूरा ड्राइ हो चुक है और मैं इसको दोने जा रही हूँ और मैंने अपना face दो लिया है अच्छे से अब मैं इसको धीरे धीरे अधा रही हूँ सुखा रही हूँ पर फेस को लुकेट माइ ग्लोव गाईज अब मैं गुदवाइज का लेविंडर स्मूलिंग टोनर लगा रही हूँ टोनर को जरूर लगाया करो गाईज टोनर लगाने से हमारे ओपन पॉल्स मिनिमाइज हो जाते हैं उसके बाद मैंने गुदवाइज का रोज हिप सीरम लगाया है यह सीरम काफी अच्छा है और इसको मैं डेली यूज करती हूँ सीरम को यह स्किन को स्मूध बनाता है गलो देता है काफी अच्छे वाला सीरम है आप भी इसे यूज करके देखो देखो गाइस कितना अच्छा गलो आया है मेरे फेस पे काफी अच्छी स्किन लग रही है बिलकुल बेबी सोफ्ट हो गई है अब मैं पिंक मैजिक लिब बाम लगा रही हूँ थोड़ी थोड़ी अच्छा गलो आया है फेस पे बाई आई होप आपको वीडियो पसंदा आई हो तो वीडियो को लाइक करो शेर करो कमेंट करो और सब्सक्राइब तो जरूर करो बाई बाई अच्छा है